नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे 200 क्वेश्चंस। चलिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूं ये 200 क्वेश्चंस। सारे क्वेश्चंस एग्जाम ओरिएंटेड हैं, एग्जाम्स के द्वारा पूछे गए प्रश्न हैं। तो आज इन सभी प्रश्नों को पढ़िए। इनमें जो है सेट पेपर जो बनाया है आपके लिए करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस, General science के क्वेश्चंस और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस मिलेंगे। इन सभी प्रश्नों को पूरी तरीके से रीड आउट करके आप अपना एक बहुत अच्छा रिवीजन कर सकते हैं लॉकडाउन में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से कि आपके लिए क्वेश्चन सारे याद हो जाएं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, कौन भारतीय हॉकी खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार जीत गए हैं? तो मनप्रीत सिंह इनका नाम है, जो पुरस्कार जीत गए हैं। भारतीय मूल के कौन सांसद हैं जिनको ब्रिटेन ने अपना वित्त मंत्री नियुक्त किया है? तो ऋषि सुनक का नाम है उनका, जिनको ब्रिटेन ने अपना वित्त मंत्री नियुक्त किया है। एक पर्यावरण अध्ययन के अनुसार दुनिया के वायु प्रदूषण के चलते प्रतिवर्ष कितना नुकसान उठाना पड़ता है दुनिया को? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा 2.9 ट्रिलियन डॉलर का नुकसान उठाना पड़ता है। आईपीएस अधिकारी जिनके लिए किस पद पर नियुक्ति मिली है? तो उपचुनाव आयुक्त के पद पर नियुक्ति मिली है। प्रमुख सेना प्रमुख का कार्यभार किसे सौंप दिया गया है? तो सेना प्रमुख का कार्यभार लेफ्टिनेंट जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को सौंप दिया गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चीन व अन्य देशों में फैले हुए कोरोना वायरस को क्या नाम दिया है? तो कोविड नाइन्टीन नाम दिया है। संयुक्त अरब अमीरात ने पूर्व भारतीय खिलाड़ी रॉबिन सिंह को किस पद पर नियुक्त किया है? तो क्रिकेट महानिदेशक के पद पर नियुक्त किया है। बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2020 किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो भुवनेश्वर में ये आयोजित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने किस मंत्रालय का नाम बदलकर पूर्व केंद्रीय मंत्री सुषमा स्वराज के नाम पर रख दिया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर सुषमा स्वराज जी के नाम पर रख दिया है। छात्रों को पढ़ाई को लेकर हरियाणा सरकार ने उनके लिए कौन सा एक मिशन लॉन्च किया है? तो हरियाणा सरकार ने मिशन रीडिंग मिशन 2020 लॉन्च किया है। रेलवे सुरक्षा बल का नाम बदलकर अब क्या रख दिया है? तो भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा नाम रख दिया गया है। रक्षा सचिव अजय कुमार को किस विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो रक्षा उत्पादन विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। पत्रकार संजय गुप्त को किस राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार से इनके लिए सम्मानित किया जाएगा। नई दिल्ली में पुस्तक मेला कब से कब आयोजित हुआ था? तो दस से माफ करिएगा चार से बारह जनवरी दो हज़ार बीस के दौरान ये आयोजित हुआ था। मध्य प्रदेश का नया सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो आईएएस सुधीर रंजन मोहंती को ये कार्यभार सौंपा गया है। केंद्र सरकार की ओर से जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले दो वर्षों में कितने प्रतिशत वन क्षेत्र में बढ़ोतरी दर्ज की गई है? तो इक्यावन अट्ठासी किलोमीटर तक वन क्षेत्र में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक किस प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र हैं? तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा उस रिपोर्ट के अनुसार वन क्षेत्र हैं।
वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल 2020 की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत किस वर्ष तक पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था वाला देश बन जाएगा? तो अगर कोरोना ना होता तो 2026 तक ये रिपोर्ट के अनुसार भारत बन जाता। दिल्ली सरकार ने किन छात्रों की परीक्षा फीस भरने की घोषणा की है? तो एनडीएमसी एवं दिल्ली छावनी स्कूलों के छात्रों की परीक्षा फीस भरने की घोषणा की है। महाराष्ट्र सरकार का उप मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो अजीत पवार को नियुक्त किया गया है। आराम हराम है का नारा किसने दिया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने आराम हराम है का नारा दिया था। गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के रचयिता जयदेव हैं। गीतांजलि के कवि कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी, इनके लिए नोबेल पुरस्कार भी मिला है इनके लिए। तो ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। गीतांजलि के कवि रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं। गुना, माफ करिएगा, गूगा नाम से किस भारतीय खिलाड़ी को जाना जाता है? तो गीत सेठी भारतीय खिलाड़ी हैं, इनको गूगा के नाम से भी जाना जाता है। गोदान और गबन दोनों किस लेखक की रचनाएं हैं? तो मुंशी प्रेमचंद्र की रचनाएं हैं गोदान और गबन। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो सी एच फोर मीथेन गोबर गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है। गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह की रचना के रचयिता कौन है? तो सरोजनी नायडू ने गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता संग्रह को रचित किया है, लिखा है। ग्रेट डिलेयर उपनाम से कौन से क्रिकेट अंपायर चर्चित हैं? तो डिकी बर्ड को ग्रेट डिलेयर नाम से जाना जाता है। ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग, प्रयोग किस खेल में करते हैं? तो शतरंज के खेल में ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग किया जाता है। चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? तो देवकी नंदन खत्री जी। चंद्रकांता एक तिलिस्मी उपन्यास कहा जाता है, इसके लिए इस पर धारावाहिक भी बन चुका है। देवकी नंदन खत्री के द्वारा इसको लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो चरक संहिता जो है चिकित्सा के संबंध में जानकारी प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चेकमेट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो चेकमेट शब्द जो है ये शतरंज से संबंधित है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। हमारे एक नेता और भी थे जिन्होंने नारा दिया था जय जवान जय किसान जय विज्ञान। अगर आप उनका नाम जानते हैं तो ज़रूर बताइए, नारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। जय हिंद का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कार्य के सम्मान में दिया जाता है? तो साहित्य के क्षेत्र में अच्छे कार्य के लिए सम्मान के रूप में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया जाता है। टेलीविज़न का आविष्कारक कौन है? तो जॉन लॉगी बेयर्ड टेलीविज़न के आविष्कारक हैं। ड्यूस शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ड्यूस शब्द टेनिस खेल से संबंधित है। तानसेन सम्मान किस राज्य की सरकार ने शुरू किया था? तो तानसेन सम्मान मध्य प्रदेश की राज्य सरकार ने शुरू किया था। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा दिया था। थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित है। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया था। देशबंधु की उपाधि किससे संबंधित है? तो देशबंधु की उपाधि चित्तरंजन दास जी से संबंधित है।
द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो यह पास्कल के नियम से संबंधित है। द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो खेल कूद के उत्कृष्ट प्रशिक्षक को या प्रशिक्षण हेतु द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। धर्मचक्र प्रवर्तन कहाँ किया गया था? तो सारनाथ में धर्मचक्र प्रवर्तन किया गया था। ये किस महापुरुष से संबंधित है? कमेंट बॉक्स में बताइए। नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो कानपुर उत्तर प्रदेश में नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है। नौसेना एकेडमी कहाँ पर है? तो गोवा में स्थित है नौसेना एकेडमी। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। पृथ्वी तथा अन्य ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं, किसका कथन है? तो ये कथन कॉपरनिकस का है। पृथ्वी तथा सूर्य, पृथ्वी तथा अन्य ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं। बिहू का संबंध किस राज्य से है? तो बिहू का संबंध असम राज्य से है। बीजक के रचयिता कौन है? तो बीजक के रचयिता कबीर जी हैं। बीमर शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? तो बीमर शब्द का प्रयोग क्रिकेट में होता है। बैटिंग ब्लॉक शब्दावली किस खेल से संबंधित है? तो बैटिंग ब्लॉक शब्दावली कबड्डी से संबंधित है। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। ब्लैक पैगोडा के नाम से सूर्य मंदिर कौन सा जाना जाता है? तो ओडिशा कोणार्क जो है ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है। भरतनाट्यम कहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? तो भरतनाट्यम तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह व्याख्या किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा यह व्याख्या की गई थी कि वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है। भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय थे। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो बेंगलुरु में स्थित है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय। भारतीय क्रांति की माता किसे कहा जाता है? तो मैडम भिखाजी कामा को भारतीय क्रांति की माता के नाम से जानते हैं। मंदिरों की पुण्यभूमि के नाम से किस राज्य को जानते हैं? तो तमिलनाडु को मंदिरों की पुण्यभूमि के नाम से जानते हैं। और अगर शहर की बात करें तो वो कौन सा है बताइए आप। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा सत्य के साथ मेरे प्रयोग माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो मानव अधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। मारो फिरंगी को, ये नारा किसने दिया था? तो ये नारा मंगल पांडे जी ने दिया था। मालती माधव के लेखक कौन थे? तो भवभूति मालती माधव के लेखक थे। मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो विनोबा भावे जी को मैग्सेसे अवार्ड मिला था। मोहिनीअट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो मोहिनीअट्टम केरल का शास्त्रीय नृत्य है। यक्षगान कहाँ का लोकप्रिय नृत्य है? तो यक्षगान कर्नाटक का लोकप्रिय नृत्य है। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। यूरो मुद्रा का चलन कब से आरंभ हुआ? 1 जनवरी 2002 से यूरो मुद्रा का चलन आरंभ माना जाता है।
यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यूरोपीय संघ का मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। राजघाट किसका समाधि स्थल है? तो महात्मा गांधी जी का समाधि स्थल है राजघाट। रानी झांसी ट्रॉफी किस खेल में प्रदान की जाती है? तो रानी झांसी ट्रॉफी क्रिकेट खेल में प्रदान की जाती है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। राष्ट्रीय पंचायत कहाँ की संसद है? तो राष्ट्रीय पंचायत जो है नेपाल की संसद को कहा जाता है। राष्ट्रीय युवा दिवस किस तिथि को मनाते हैं? तो 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। लिटिल अमेरिका नामक स्थान किस महाद्वीप में स्थित है? तो अंटार्कटिका में स्थित है लिटिल अमेरिका नामक महा महाद्वीप, एक प्रकार से कहें स्थान, माफ करिएगा। लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सरदार पटेल को लोह पुरुष कहा जाता है। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो देहरादून में है वन अनुसंधान संस्थान। वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया? 26 जनवरी 1950 को वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में स्वीकार किया गया। विंग्स ऑफ फायर किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक की आत्मकथा है? तो एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा है wings of fire. Vikram Sarabhai अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र त्रिवेंद्रम में स्थित है। विधवा विवाह के प्रबल समर्थक कौन थे? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर विधवा विवाह के प्रबल समर्थक थे। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती जी ने वेदों की ओर लौटो नारा दिया था। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ था। शहीद आजम के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो भगत सिंह शहीद आजम के नाम से जाने जाते हैं। शोरा किस देश की संसद को कहा जाता है? तो अफगानिस्तान की संसद को शोरा कहा जाता है। सती प्रथा को समाप्त करने का श्रेय किस गवर्नर जनरल को प्राप्त है? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक को सती प्रथा का समाप्त करने का एक प्रकार से श्रेय प्राप्त है। सत्यार्थ प्रकाश किसकी कृति है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी की कृति है सत्यार्थ प्रकाश। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, ये नारा किसने दिया? तो राम प्रसाद बिस्मिल ने ये नारा दिया है। सर्वेंट ऑफ सोसाइटी इंडिया की स्थापना, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी ने की। सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसने किया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। साखी के रचयिता कौन है? तो साखी नामक रचना के रचयिता कबीरदास जी हैं। सामा चकेवा कहाँ का लोक नृत्य है? तो सामा चकेवा जो है बिहार का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांबा किस देश का प्रमुख नृत्य है? तो सांबा ब्राजील का प्रमुख नृत्य है। सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ पर है? तो सिक्योरिटी पेपर मिल जो है नासिक में है।
सूर्योदय का देश कौन से देश को जा कहते हैं? तो सूर्योदय का देश जापान के, जापान को कहा जाता है। Central glass and ceramic institute कहाँ पर स्थित है? तो जयपुर, माफ करिएगा, जादवपुर में है central glass and ceramic institute. अच्छा, जादवपुर किस राज्य में है? मैंने लाइव क्लास में आपको बताया है, कमेंट करके ज़रा बताइए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया। तो ये रहा स्क्रीन पर आपसे पूछा गया है, स्वतंत्रता मेरे जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? लोकमान्य तिलक ने यह बात कही थी। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब और कहां हुई थी? तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना 1928 में दिल्ली में हुई थी। 10 मई अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह कहां से आरंभ हुए थे? तो ये विद्रोह मेरठ से आरंभ हुए थे, 10 मई अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह। टेन डाउनिंग स्ट्रीट क्या है? तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का निवास स्थान टेन डाउनिंग स्ट्रीट है। अच्छा, भारत के प्रधानमंत्री के निवास स्थान को किस नाम से जानते हैं, बताइए जरा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर में हुआ जलियांवाला बाग हत्याकांड किसकी गिरफ्तारी के विरोध में हुआ था? तो ये हुआ था सत्यपाल मलिक और सैफुद्दीन किचलू के गिरफ्तारी के विरोध में ये जलियांवाला बाग के समय विरोध हुआ था, इकट्ठे हुए थे लोग। 15 अगस्त 1947 को भारत ने अपनी आज़ादी का पहला जश्न कहाँ मनाया था? तो 15 अगस्त 1947 को भारत ने अपनी आज़ादी का पहला जश्न कोलकाता में मनाया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो सिपाहियों के द्वारा चर्बी युक्त कारतूस अर्थात धर्म का हस्तक्षेप करना अठारह सौ सत्तावन का प्रमुख विद्रोह का कारण माना जाता है। 1916 में मद्रास में होम रूल मूवमेंट के प्रवर्तक कौन थे? तो एनी बेसेंट 1916 में मद्रास में होम रूल मूवमेंट के प्रवर्तक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। 1917 में चंपारण सत्याग्रह किस राज्य में प्रारंभ किया गया था? तो 1917 में चंपारण सत्याग्रह जो है बिहार राज्य से प्रारंभ किया गया था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो सचिंद्र नाथ सान्याल ने 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो लुसान स्विट्जरलैंड में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय है। 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। 1947 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो 47 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद जी ने की थी। वन के और टू के का मतलब क्या है? तो वन के का मतलब एक हज़ार, टू के का मतलब दो हज़ार। Two point two point zero mole जलीय विलयन में एक विलेय मोल का घटक कितना होता है? तो शून्य दशमलव शून्य तीन चार सात इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा।
एएलयू का पूरा नाम क्या है? तो अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट एएलयू का पूरा नाम है। डीएनए का क्या तात्पर्य है? तो डीएनए का मतलब होता है deoxyribonucleic acid. Next question, GNP और एनएनपी के मध्य का अंतर किसके बराबर होता है? तो पूंजी ह्रास के बराबर होता है। Na2O में सोडियम की कोऑर्डिनेशन संख्या कितनी होती है? तो माइनस फोर होती है। ओबीसी का फुल फॉर्म क्या है? तो अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसी का फुल फॉर्म है। यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? तो 1945 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। तो यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? तो यूनेस्को के द्वारा कलिंग पुरस्कार जो है विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। एक्स किरणों की खोज किसने की थी? तो रॉन्टजन ने एक्स किरणों की खोज की थी। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला आदमी कौन था? तो अंतरिक्ष में जाने वाला पहला आदमी यूरी गागरिन था। अंजू बॉबी जॉर्ज किससे संबंधित हैं? तो अंजू बॉबी जॉर्ज एक एथलेटिक थी, राइट आंसर हो जाएगा। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर पल्यान शिखर या सैडल पीक कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तरी अंडमान में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो द हेग में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है। अंतरिक्ष में 20 नवंबर 2018 को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र ने कितने साल पूरे किए? तो 20 साल पूरे किए। अंगूरों की पैदावार के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है भारत का? तो नासिक शहर अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? तो अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश काला दिखाई पड़ता है। अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स एमेच्योर फेडरेशन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1912 में की गई। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? तो यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है, इसीलिए 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? तो 8 मार्च को हर साल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। अंतिम मुगल शासक कौन था? तो बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल शासक था। अगस्त 1942 में कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो बंबई से प्रारंभ किया था। अचेतन मन का अध्ययन किसने किया था या अचेतन का मन का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? तो मनोविश्लेषण विज्ञान विधियों के अंतर के द्वारा अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। अजमेर के सूफी संत से संबंधित है? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जी से संबंधित है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना लॉर्ड मेयो ने की थी। अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा अंग जिम्मेदार है? तो सुरक्षा परिषद शांति और संगठन को बनाकर रखता है। अंतर्राष्ट्रीय आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग का गठन, अंतरिक्ष आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग का गठन किस वर्ष किया गया? तो 1972 में अंतरिक्ष आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग का गठन किया गया।
अंतरिक्ष जाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो यूरी गागरिन, जो कि रूस से संबंधित थे, अंतरिक्ष जाने वाले पहले व्यक्ति थे। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है? तो लोसाने में है। अठारह सत्तावन के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो अठारह सत्तावन में सबसे पहले मंगल पांडे जी ने अपना बलिदान दिया था। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाते हैं? तो 8 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। अशोक के शिलालेख को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो अशोक के शिलालेख को पढ़ने वाला पहला अंग्रेज जेम्स प्रिंसेप था। अपने काल के महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? तो अकबर के दरबार में थे। अफीम के पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? तो अफीम को पौधे के भाग फूल से प्राप्त किया जाता है। अफ्रीका के किस अश्वेत राष्ट्र को सर्वप्रथम स्वाधीनता मिली? तो घाना, जो कि अफ्रीका का एक अश्वेत राष्ट्र, अश्वेत राष्ट्र है, इसको सर्वप्रथम स्वतंत्रता मिली। अभिजात धातु सोना एक अभिजात धातु की कैटेगरी में आती है। अभी तक भारत के किस एकमात्र क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट मैचों में तेरह शतक लगाया है? तो वीरेंद्र सहवाग ने लगाया है। अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ पर है? तो अमरावती बौद्ध स्तूप आंध्र प्रदेश में स्थित है। अमीबा के कुल कितने शैल या कोशिकाएं होती हैं? अमीबा एक कोशिकीय जीव है, तभी अमीबा खुली आंखों से नहीं दिखाई देता है। अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ हुई? तो रंगून में अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाते हैं? तो 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाते हैं। अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? तो गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी का नया नाम क्या है? तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी का नाम है ईटानगर। अर्जुन अवार्ड किस क्षेत्र में प्रदान करते हैं? तो अर्जुन अवार्ड खेल के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो चाणक्य, जिन्हें कौटिल्य भी कहते हैं, इन्होंने अर्थशास्त्र नाम की पुस्तक लिखी है। अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी को किसने कहा था? तो विंस्टन चर्चिल ने कहा था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्यावधि कितने वर्ष की होती है? तो 9 वर्ष की होती है। अलीगढ़ आंदोलन किसने चलाया था? तो अलीगढ़ आंदोलन सैयद अहमद खान ने चलाया था। अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया था? तो डायनामाइट का आविष्कार किया था। अल्लाह रक्खा किस वाद्य यंत्र के लिए मशहूर थे? तो तबला के लिए मशहूर थे वाद्य यंत्र के लिए अल्लाह रक्खा। अशोक का दक्षिणतम शिलालेख कौन सा है? तो येरागुड़ी शिलालेख जो है अशोक का दक्षिणतम शिलालेख है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन को संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग कब स्वीकार किया गया? तो 1946 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन को संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग स्वीकार किया गया। अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? तो 24 तीलियां होती हैं और सदा प्रगति करने रहने का, करते रहने का ये प्रतीक है। असम के कौन से व्यक्ति भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं? तो फखरुद्दीन अली अहमद असम के राष्ट्रपति रह चुके हैं भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। असमिया भारत में असमिया भाषा में मुद्रित प्रथम पुस्तक के लेखक कौन थे? तो आत्माराम शर्मा जी थे। असहयोग आंदोलन कब शुरू किया गया? तो 1920 में शुरू किया गया। आंग्ल अमेरिका के सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? तो माउंट मैकिनले आंग्ल अमेरिका के सर्वोच्च शिखर का नाम है। आईने अकबरी के लेखक कौन थे? अबुल फजल के द्वारा आईने अकबरी लिखी गई।
अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो डॉक्टर नागेंद्र सिंह जी थे। आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो दृष्टि पटल पर आंख के वस्तु प्रतिबिंब वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो शहजादी जहां आरा बेगम ने करवाया था। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहां पर हुई थी? तो आजाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में हुई थी। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय थे। आगरा की स्थापना किसने की थी? तो आगरा की स्थापना सिकंदर लोदी ने की थी। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई? तो एथेंस यूनान अठारह सौ छियानवे से आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई। आनंदवन की स्थापना किसने की थी? तो बाबा आमटे ने आनंदवन की स्थापना की थी। अनुवांशिक रोग वर्णांधता में रोगी के किस रंग की पहचान नहीं कर पाता? तो लाल और हरे रंग की पहचान नहीं कर पाता। अनुवांशिकता के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था? तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। आमेर का किला कहाँ स्थित है? तो जयपुर में स्थित है। आर्द्र पहाड़ी वन कहाँ पाए जाते हैं? तो नीलगिरी की पहाड़ियों में आर्द्र पहाड़ी वन पाए जाते हैं। नीलगिरी की पहाड़ियाँ किस स्टेट में पड़ती हैं बताइए। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। आवृत बीजी में भ्रूणपोष कोशिकाएं कैसी होती हैं? तो त्रिगुणक होती हैं। आसियान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आसियान का मुख्यालय जकार्ता में स्थित है। आसवन बांध किस नदी पर है? तो नील नदी पर आसवन बांध है। इंग्लिश चैनल पार करने वाला पहला भारतीय कौन था? तो मिहिर सेन इंग्लिश चैनल पार करने वाले पहले भारतीय थे। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? मतलब दुनिया भर की पुलिस डिपार्टमेंट का हेड, एक प्रकार से कहें तो इंटर पुलिस को इंटरपोल को माना जा सकता है, तो पेरिस में इसका मुख्यालय है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ जियोमैग्नेटिज्म कहाँ पर है? तो मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी जी थे। इंडिया गेट कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में है। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में करते हैं? तो मधुमेह के उपचार में करते हैं। इजराइल की संसद को क्या कहते हैं? तो नेसेट कहते हैं। इंडियन कैंसर रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? तो Indian cancer research centre Mumbai में है। Indian national movement the long term dynamic की लेखक कौन है? तो बिपिन चंद्र के द्वारा Indian national movement the long term dynamics पुस्तक को लिखा गया है। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? तो कलपक्का में इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई है। इंद्रधनुष बनने का कारण क्या है? तो अपवर्तन के कारण इंद्रधनुष बनता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए इंद्रधनुष का स्टार्टिंग का रंग कौन सा होता है और लास्ट का रंग कौन सा होता है। तो दोस्तों ये थे 200 क्वेश्चंस जो कि मैंने अपनी तरफ से आपके लिए पूछे गए लास्ट ईयर के एग्जाम्स में से निकाल कर दिए हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें अपना कमेंट। अगर आप हमारे नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन कर लें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें। हमारे चैनल पर दिन भर में तीन वीडियो अपलोड होते हैं, एक सुबह छः बजे, एक सुबह दस बजे और एक शाम को सात बजे। इन तीनों वीडियोस को ज़रूर देख लें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो आपके लिए तो वीडियो लाइक करना ज़रूर और लिंक को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।